ये लड्डू दिखने में जितने सुंदर लग रहे हैं, उससे कहीं ज़्यादा स्वादिष्ट खाने में भी हैं। बनाने का तरीका बिल्कुल अलग है। नए तरीके से मैंने ये चूरमे के लड्डू बनाए हैं, जिनमें काफ़ी सारे ट्विस्ट मैं आपको बताऊंगी, टिप्स मैं आपको बताऊंगी और इस तरह से अगर आप लड्डू बनाएंगे, लड्डू बहुत ही स्वादिष्ट बनेंगे। तो एक बार इस नई रेसिपी से लड्डू ट्राई करें। I am sure आपने बहुत बार चूरमे के लड्डू घर पे बनाए होंगे, बेसन के लड्डू बनाए होंगे, लेकिन जब आप इन लड्डुओं को बनाएंगे ज़रूर आप इनको बार बार बनाना पसंद करेंगे। इतने सॉफ्ट और इतने delicious से लड्डू बनते हैं। तो शुरू करते हैं इस रेसिपी को बनाना। तो एक बड़े बर्तन में हम पहले आटे लेंगे। तो यहाँ सबसे पहले मैं लूँगी आधा कप सूजी, बारीक वाली सूजी का इस्तेमाल किया है, और आधा कप हम लेंगे उड़द की दाल का आटा। अगर आप इसको चेंज करना चाहते हैं तो आप इसमें मूंग की दाल का आटा भी यूज़ कर सकते हैं। मैंने यहाँ पे उड़द की दाल का आटा यूज़ किया है। आधा कप ही हम बेसन यूज़ करेंगे, एक कप चावल का आटा डालेंगे और आधा कप हम डालेंगे गेहूँ का आटा। तो ये सारी चीज़ें पहले बहुत अच्छी तरह से मिक्स करनी है। मैं आपको नाप फिर से बता देती हूँ। एक कप हमने चावल का आटा लिया है और गेहूं का आटा, उड़द की दाल का आटा, बेसन और सूजी हमने ली है आधा आधा कप। अब इन सब आटों को अच्छे से मिक्स कर दिया है। अब हम इसमें डालेंगे वन फोर्थ कप तेल। तेल को गर्म नहीं किया है, नॉर्मल तेल जो है वही हम इसमें यूज़ करेंगे। और तेल हम डालेंगे मोयन के लिए, ताकि जब हम इसके लड्डू बनाएंगे लड्डू अंदर से बहुत ही सॉफ्ट बनेंगे। तो इस तरह से अच्छे से आटे में हमको इस मोयन को मिक्स कर देना है। अब इस आटे को हम लगाएंगे दूध से। तो नॉर्मल दूध लिया है। आपको अगर लड्डू लंबे समय तक रखने हैं, बाहर भेजने हैं, तो मैं कहूँगी कि आप इस आटे को पानी से लगाएं। लेकिन अगर आप घर पे ही खा रहे हैं और हफ्ते भर तक ये लड्डू अगर ख़त्म हो जाते हैं, हफ्ते भर के लिए बना रहे हैं, तो आप इनको दूध से लगाएं। दूध से आटा लगाने से लड्डू बहुत ही टेस्टी बनते हैं। अब आटा लगा के तैयार कर लिए, सॉफ्ट सा आटा लगाएंगे, दस मिनट के लिए रख लेंगे और दस मिनट के बाद हम इसमें से मुठिए तैयार करेंगे। जैसे हम चूरमे के लड्डू के लिए मुठिए बनाते हैं, वैसे ही इसमें से हम मुठिए तैयार करेंगे। तो इस तरह से हमें मुठिए बनाने हैं। तो सारे मुठिए तैयार करके रख लेंगे। एक तरफ तेल गरम करने रखा है। तेल को मैंने कम फ्लेम पे ही गरम किया है और मीडियम टू लो फ्लेम पे हम मुठियों को फ्राई करेंगे ताकि अच्छे से अंदर से पक जाएं। कच्चे मुठिए होंगे, उनके लड्डू बनाएंगे, लड्डू अंदर से चिप चिप करेंगे, जब आप खाएंगे तो वो मुंह में चिपकेंगे। तो ऐसा नहीं करना है, इसके लिए हमें मुठियों को बहुत अच्छी तरह से फ्राई करना है। तो बाहर से क्रिस्पी, अंदर से अच्छी तरह से पक जाएं, ऐसे हमें मुठिए तल के निकालने हैं। और इन मुठियों को हम पाँच से दस मिनट के लिए रखेंगे ताकि थोड़े से ठंडे हो जाएं और उसके बाद हम इनको टुकड़े करके मिक्सर में हमें इनका चूरमा बनाना है। तो इस तरह से एक बर्तन में मैं इन मुठियों के इस तरह से टुकड़े कर लूँगी। अब इनको पीसते वक्त मैं इनमें जो चार खास चीज़ें डाल रही हूँ उससे इनका टेस्ट दुगना हो जाएगा। तो क्या वो चीज़ें हैं मैं आपको बताऊंगी। सबसे पहले हमने यहाँ पे काजू, बादाम और किशमिश ली है और यहाँ मैं ले रही हूँ इलायची, जायफल और Javitri, और साथ में कुछ काजू अलग से लिए हैं जिनको मैं फ्राई करके निकालूंगी।
तो अब इन लड्डुओं के लिए जो मुठिया हमने तैयार किए हैं, इनको मिक्सर जार में डाल दिया है। दो बैचेस में करके मैं इनको पीस लूँगी और इसमें हम डालेंगे दो इलायची, साथ में थोड़ी सी Javitri मैं इसमें डालूँगी। आप ज़रूर यूज़ करें, जब आप बनाएंगे तब आप इसके टेस्ट की आप तारीफ़ करेंगे। तो इस तरह से इलायची को मैं खोल के दाने डाल दूँगी। आपके पास अगर पाउडर है तो पाउडर यूज़ कर सकते हैं। तो इस तरह से दो इलायची मैं इसमें डाल रही हूँ। Javitri मैंने पहले ही डाल दी है। अब जायफल ले लेंगे, जायफल को हम थोड़ा सा कद्दूकस करके इसमें डालेंगे। तो इस तरह से जायफल को हम थोड़ा सा जायफल हमको डालना है ताकि इसकी खुशबू आएगी और थोड़ा सा ग्रेट करके हम इसमें डाल देंगे। और मैंने इसको पीस लिया है इस तरह से। इसी तरह से दूसरा बैच भी हम तैयार कर लेंगे। अब थोड़ी सी घी में मैं काजुओं को फ्राई करके निकालूंगी। जो काजू हमने साबुत लिए थे उनको मैंने आधा आधा कर, कर दिया है और इसको हम फ्राई करके निकालेंगे। अब इसी घी में, थोड़े से घी में हम बाकी के जो काजू बादाम और किशमिश थे उनको फ्राई कर लेंगे। तो काजू और बादाम के मैंने छोटे टुकड़े किए हैं। किशमिश को मैंने साबुत ही डाला है, अगर आप टुकड़े करना चाहते हैं तो कर सकते हैं, तो वो मैं डाल दूँगी। क्वांटिटी आप अपनी चॉइस के अकॉर्डिंग कर सकते हैं। अगर आपको ज़्यादा अच्छे लगते हैं क्रंची, अगर लड्डुओं में अच्छे लगते हैं तो आप ज़्यादा भी यूज़ कर, कर सकते हैं। अब जो काजू बादाम किशमिश फ्राई हो गई है उसके बाद मैंने चूरमा इसमें डाल दिया है। अब चूरमे को ज़्यादा नहीं सेकना है, सिर्फ पाँच मिनट के लिए हम चूरमे को सेक लेंगे थोड़ा सा, बहुत ज़्यादा नहीं सेकना है, नहीं तो ये ड्राई हो जाएगा। और उसके बाद थोड़ा सा ठंडा होगा, उसके बाद हम इसमें डालेंगे पिसी हुई चीनी। तो एक कप पिसी हुई चीनी मैं इसमें डाल रही हूँ और इसको अच्छे से मिक्स करेंगे। आप मीठे के अकॉर्डिंग कम ज़्यादा क्वांटिटी कर सकते हैं। अच्छे से मिक्स करने के बाद हम इसमें डालेंगे देसी घी। तो घी को मैंने मेल्ट कर दिया है। हल्का सा गर्म घी होगा तो वो ज़्यादा अच्छे से लड्डू बन जाएंगे, समय कम लगेगा। तो घी मैंने फ़िलहाल आधा कप लिया है, अगर ज़रूरत होगी तो एक दो चम्मच हम और यूज़ कर सकते हैं, लेकिन इनमें ज़्यादा घी का आवश्यकता नहीं होती है, लड्डू अच्छे से तैयार हो जाते हैं। तो काजू बादाम किशमिश हमने ऑलरेडी डाल दिए थे। अब पिसी हुई चीनी और घी भी डाल दिया है। अब अच्छे से इसको मिक्स कर लेंगे और लड्डू तैयार करेंगे। और लड्डू को तैयार करने के बाद जो हमने काजू फ्राई करके रखे हैं वो हम इसमें ऊपर से लगाएंगे गार्निशिंग के लिए। तो इस तरह से मुट्ठी में लेते हुए थोड़ा सा चूरमा और इस तरह से लड्डू बांध देंगे। आसानी से लड्डू बन जाएंगे, समय नहीं लगेगा। और इसके ऊपर एक काजू मैंने रखा है और फिर से मैंने इसको प्रेस कर दिया है ताकि अच्छे से लड्डू तैयार हो जाए। तो तैयार हो गए हमारे नए तरीके से लड्डू। आप जब एक बार बनाएंगे आपको खुद पता चलेगा इसका स्वाद कितना बढ़िया है। तो एक बार इस रेसिपी को ट्राई ज़रूर करिएगा, सब तारीफ़ करेंगे, बहुत टेस्टी हैं, बहुत स्वादिष्ट हैं। तो एक बार रेसिपी को ट्राई करें। चैनल पे नए आए हों तो ज़रूर फॉलो करें, सब्सक्राइब करें, रेसिपी को लाइक करें और शेयर ज़रूर करें।